दोस्तों, आज हम बात करेंगे HDFC Millennia credit card के बारे में, janenge इस कार्ड के फीचर, बेनिफिट और charges के बारे में, और video के end में मैं आपको bataunga इस कार्ड के बारे में mera opinion. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का technofino चैनल पर। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, HDFC Millennia credit card HDFC bank का एक नया प्रोडक्ट है। पिछले साल ही HDFC bank ने इसको लॉन्च किया है। ये एक कैशबैक कैटेगरी का क्रेडिट कार्ड है। पहले बात करते हैं इस कार्ड के जो welcome benefit है उसके बारे में। millennia credit card लेने के बाद उसके ज्वाइनिंग फीस पे करने के बाद आपको welcome benefit के तौर पर 1000 कैश पॉइंट मिलेगा। जैसे कि HDFC millennia credit card HDFC bank का एक नया क्रेडिट कार्ड है, तो इसमें आपको एक लॉन्च ऑफर भी देखने को मिलेगा। अगर आप इस कार्ड को यूज करके एक क्वार्टर में 1 लाख या फिर उसके ऊपर स्पेंड करते हो तो आपको 1000 का एक welcome voucher मिलेगा। ये जो ऑफर है वो आपको आपके कार्ड मिलने के बाद फर्स्ट ईयर मिलेगा, सेकेंड ईयर से आपको ये ऑफर नहीं मिलेगा। आप बात करते हैं इस कार्ड में जो बेनिफिट आप लोगों को देखने को मिलेगा उसके बारे में। इस कार्ड को यूज करके आप डोमेस्टिक एयरपोर्ट में 2 लॉन्ज एक्सेस कर पाओगे पर क्वार्टर, मतलब एक साल में आपको टोटल 8 लॉन्ज एक्सेस मिलेगा। इस कार्ड को यूज करके आप इंडिया के कोई भी पेट्रोल पंप में जाके अगर फ्यूल डलवाते हो तो आपको 1% का फ्यूल सरचार्जेस वेवर मिलेगा। आपके ट्रांजैक्शन वैल्यू मिनिमम 400 रुपीज का होना होगा और मैक्सिमम सरचार्जेस वेवर आपको एक स्टेटमेंट साइकिल में 250 रुपीज का मिल पाएगा। आप बात करते हैं इस कार्ड के मेन बेनिफिट, इस कार्ड के रिवॉर्ड सिस्टम के बारे में। HDFC millennia card को यूज करके अगर आप पेज ऐप या फिर स्मार्ट बाय से शॉपिंग या फिर ट्रैवल बुकिंग करते हो तो आपको 5% का कैशबैक मिलेगा। मिनिमम ट्रांजैक्शन वैल्यू आपका 2000 रुपीज का होना होगा। अगर आप इस कार्ड को यूज करके ऑनलाइन स्पेंडिंग करते हो, दूसरे स्पेंडिंग, मिनिमम ट्रांजैक्शन वैल्यू अगर आपका 2000 रुपीज का हुआ तो आपको 2.5% का कैशबैक मिलेगा। अगर आप इस कार्ड को यूज करके दूसरे ऑफलाइन स्पेंडिंग करते हो या फिर वॉलेट रिलोड करते हो तो आपको 1% का कैशबैक मिलेगा। मिनिमम ट्रांजैक्शन का वैल्यू आपका 100 रुपीज का होना होगा। millennia credit card पर जो कैशबैक हम लोगों को मिलता है उसका कुछ रूल्स है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से इसको देखिए। अगर आप इस कार्ड को यूज करके पेज ऐप में या फिर स्मार्ट बाय में स्पेंड करेंगे तो आपको 5% का कैशबैक मिलेगा। ये जो लॉन्च ऑफर है अभी, उसके तौर पर आपको फर्स्ट 6 मंथ कार्ड मिलने के बाद पहले 6 महीना आपको पर मंथ 1000 रुपीस का कैशबैक मिलेगा यहाँ से, और उसके बाद मतलब 6 महीने के बाद आपको इस ऑफर से मैक्सिमम 750 रुपीस का कैशबैक मिलेगा। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता दूं, पेज ऐप में और स्मार्ट बाई में अगर आप शॉपिंग करते हो तो स्मार्ट बाई का जो ऑफर है वो आपको अलग से मिलेगा। स्मार्ट बाई में अगर आप शॉपिंग करोगे तो 5% कैशबैक अप टू 1000 रुपीज़ वो आपको अलग से मिलेगा, और मिलेनिया का जो कैशबैक है वो आपको अलग से मिलेगा।
अगर आप मिलेनिया कार्ड को यूज़ करके ऑनलाइन दूसरे स्पेंडिंग करेंगे तो आपको 2.5 परसेंट का कैशबैक मिलेगा। मैक्सिमम कैशबैक आपको इस ऑफर से, इस कैटेगरी में सेवन फिफ्टी रुपीज़ पर मंथ का मिल पाएगा। अगर आप ऑनलाइन वॉलेट रिलोड करोगे या फिर ऑफलाइन स्पेंडिंग करेंगे तो आपको वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा। मैक्सिमम 750 पर मंथ यहाँ पे भी आपको मिल पाएगा। और फ्यूल ट्रांजैक्शन पर आपको कोई भी कैशबैक नहीं मिलेगा। और यहाँ पर आपके ट्रांजैक्शन वैल्यू मिनिमम 100 रुपीस का होना होगा। नॉर्मली अगर आप कोई क्रेडिट कार्ड को यूज करके ईएमआई में ट्रांजैक्शन करेंगे तो आपको कैशबैक या फिर रिवॉर्ड पॉइंट नहीं मिलते हैं, पर मिलेनिया कार्ड पर आपको ईएमआई ट्रांजैक्शन पर भी कैशबैक मिलेगा। मिलेनिया क्रेडिट कार्ड को यूज करके स्पेंड करने पर जो कैशबैक हम लोगों को मिलेगा वो कैश पॉइंट के तौर पर हम लोगों को पहले मिलेगा, उसको हम स्टेटमेंट बैलेंस में रिडीम कर सकते हैं। एक कैशबैक पॉइंट का वैल्यू होता है एक रुपया। अगर आप कैश पॉइंट को स्टेटमेंट बैलेंस में रिडीम करने जाएंगे तो आपको मिनिमम 2500 कैश पॉइंट चाहिए होगा, तभी आप रिडीम कर पाएंगे। और 2500 के बाद आप 500 रुपीज करके इसको इंक्रीज कर पाएंगे। अगर आपके पास 2700 कैश पॉइंट होगा तो आप मैक्सिमम 2500 रिडीम कर पाएंगे। उससे ज़्यादा अगर आपको करना हुआ तो 3000 होना होगा कैश पॉइंट, तभी आप उसमें रिडीम कर पाएंगे। 3000 के बाद 3500, उसके बाद 4000, ऐसे 500 करके उसको इंक्रीज करके आप रिडीम कर पाएंगे। ये जो कैश पॉइंट है इसको आप स्मार्ट बाई से ट्रैवल बुकिंग या फिर होटल बुकिंग में भी आप इसको रिडीम कर पाएंगे, पर वहां पर आपको एक कैश पॉइंट का वैल्यू 30 पैसा मिलेगा। और ये जो कैश पॉइंट है इसका वैलिडिटी होता है एक साल, मतलब एक साल के अंदर अंदर आपको इसको रिडीम करना होगा। अगर आप रिडीम नहीं करेंगे एक साल में तो आपके कैश पॉइंट जो होगा वो लैप्स हो जाएगा और उसका कोई भी वैल्यू आपको उसके बाद नहीं मिलेगा। आप बात करते हैं इस कार्ड में जो इंश्योरेंस कवरेज हम लोगों को देखने को मिलता है उसके बारे में। मिलेनिया क्रेडिट कार्ड पर आपको एक इंश्योरेंस कवरेज भी देखने को मिलेगा। आपको इस कार्ड में जीरो लॉस्ट कार्ड लाइबिलिटी का फैसिलिटी मिलेगा। मतलब अगर आपके कार्ड खो जाता है और आप आपके HDFC bank के कस्टमर केयर में कॉल करके इसका रिपोर्ट कर देते हो और उसके बाद अगर आपके कार्ड पर कोई भी फ्रॉड ट्रांजैक्शन हो जाता है तो उसमें आपका कोई भी लाइबिलिटी नहीं रहेगा, मतलब आपको उसमें कोई भी पैसा नहीं लगेगा। आप बात करते हैं इस कार्ड का जो चार्जेस है उसके बारे में। HDFC Millennia credit card के चार्जेस के बारे में बात करें तो इस कार्ड का ज्वाइनिंग चार्जेस है one thousand rupees plus GST और इसका एनुअल चार्जेस है one thousand rupees plus GST। अगर आपको कार्ड मिलने के बाद फर्स्ट 90 डेज के अंदर अंदर आप 30,000 या फिर उसके ऊपर स्पेंड करते हो तो आपका जो फर्स्ट ईयर का मेंबरशिप फीस है, मतलब ज्वाइनिंग चार्जेस, वो आपके लिए वेव अप कर दिया जाएगा।
अगर आप आपके कार्ड को यूज़ करके एक साल में वन लाख रुपीस या फिर उसके ऊपर स्पेंड करते हो तो आपका जो एनुअल चार्जेस है वो भी आपके लिए वेव ऑफ कर दिया जाएगा। और आप आपके कार्ड को यूज़ करके वहाँ पर स्मार्ट बाय में कोई भी बिल ऐड कर सकते हो और उसको यूज़ करके आपके कार्ड को आप लाइफ टाइम फ्री कार्ड में भी कन्वर्ट कर सकते हो। इस कार्ड में आपको इंटरेस्ट रेट लगेगा 3.49 परसेंट पर मंथ का। अगर आपके कोई भी पेमेंट ओवरड्यू हो जाता है तो ड्यू अमाउंट के ऊपर आपको ये इंटरेस्ट रेट लगेगा। कैश एडवांस चार्जेस आपको इस कार्ड में लगेगा 2.5 percent of the withdrawal amount या फिर 500 रुपीज़, जो भी हाई होगा वो आपको लगेगा। ओवर लिमिट चार्जेस आपको लगेगा 2.5 percent of the over limit amount, minimum 500 rupees. अगर आपके कोई भी पेमेंट ओवरड्यू हो जाता है तो आपको लेट पेमेंट फीस भी लगेगा। ज़ीरो रुपीज़ से लेके वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड रुपीज़ तक का लेट पेमेंट फीस आपको लग सकता है। कितना फीस आपको लगेगा वो डिपेंड करेगा आपका कितना ड्यू है, टोटल ड्यू अमाउंट उसके ऊपर। अगर आप इस कार्ड के रिवॉर्ड पॉइंट को रिडीम करते हो तो रिडीमशन के लिए पर रिडीमशन रिक्वेस्ट 99 रुपीज़ आपको चार्जेस लगेगा। आप बात करते हैं इस कार्ड के एलिजिबिलिटी और ये कार्ड आप कैसे ले सकते हो उसके बारे में। इस कार्ड के एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें तो आपको इंडियन रेसिडेंट होना होगा। अगर आप सैलरीड पर्सन हो तो आपका एज मिनिमम 21 ईयर होना होगा, मैक्सिमम 60 तक हो सकता है और आपका मंथली इनकम 30,000 या फिर उसके ऊपर होना होगा। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो आपका एज मिनिमम 21 ईयर होना होगा, मैक्सिमम 65 तक हो सकता है और आपके पास 3.6 लाख रुपीस के आईटीआर होना होगा। दोस्तों HDFC Millennia credit card HDFC bank का एक बहुत ही अच्छा कार्ड है। ये मिलेनिया कार्ड पर आपको कुछ ऐसा खास बेनिफिट देखने को मिलेगा जो कि इस कार्ड को एक यूनिक क्रेडिट कार्ड बनाता है। अगर आप नॉर्मल कोई भी क्रेडिट कार्ड को यूज़ करके ईएमआई ट्रांजैक्शन करेंगे तो आपको कैशबैक या फिर रिवॉर्ड पॉइंट कुछ भी नहीं मिलेगा। पर अगर आप मिलेनिया कार्ड को यूज़ करके ईएमआई ट्रांजैक्शन करेंगे तो आपको कैशबैक मिलेगा। ये जो कार्ड है मिलेनिया, इसको यूज़ करके अगर आप HDFC Bank के स्मार्ट बाई, जो कि मेरे ख्याल से अभी जो बैंकिंग सेक्टर है उसका सबसे रिवॉर्डिंग प्लेटफॉर्म है, तो अगर आप स्मार्ट बाई में इस कार्ड को यूज़ करके स्पेंड करेंगे तो आपको स्मार्ट बाई का जो ऑफर है 5% कैशबैक या फिर 1% cashback up to one thousand rupees तक, वो तो आपको मिलेगा ही। ऊपर से आपको मिलेनिया का जो कैशबैक है 5% अप टू 750 रुपीज़ तक, वो भी आपको मिलेगा। पर हाँ, इसमें आपका ट्रांजैक्शन वैल्यू 2000 रुपीज़ का होना होगा मिनिमम। मेरे ख्याल से मिलेनिया कार्ड बहुत ही अच्छा कार्ड है, पर मिलेनिया कार्ड का दो ऐसे चीज़ है जो मुझे पसंद नहीं है। नंबर वन, मैक्सिमम कैटेगरी के लिए अगर आपके ट्रांजैक्शन का वैल्यू 2000 रुपीज़ से नीचे हुआ तो आपको कोई भी कैशबैक नहीं मिलेगा। नंबर टू, मिलेनिया कार्ड के जो कैशबैक पॉइंट्स होते हैं उसको रिडीम करने के लिए आपको मिनिमम 2500 कैशबैक पॉइंट्स चाहिए होता है, जो कि मेरे ख्याल से थोड़ा सा हाई है। पर दोस्तों ये दो जो डाउन साइड है, ये इसको छोड़ के भी ओवरऑल ये कार्ड बहुत ही अच्छा कार्ड है, मार्केट का one of the best credit card है मेरे ख्याल से। पर एक्सिस एस क्रेडिट कार्ड आने के बाद इस कार्ड का वैल्यू थोड़ा सा कम होगा, पर फिर भी ये one of the best credit card था और one of the best credit card रहेगा, क्योंकि इस कार्ड को आप easily life time free card में भी कन्वर्ट कर सकते हो, जिसके वजह से इस कार्ड का जो वैल्यू है, कैशबैक जो वैल्यू आपको मिलेगा रियल में, वो भी थोड़ा सा ज़्यादा होगा आपके लिए। इसका एक कंपैरिजन वीडियो बनता है, मैं बहुत जल्द चैनल में कंपैरिजन वीडियो ज़रूर अपलोड करूंगा। तो दोस्तों बस ये था आज का वीडियो। मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें, क्योंकि ऐसा ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।